तो दोस्तों QNA की एक नई वीडियो में आप सबका स्वागत है। जिन साथियों ने हैशटैग BoloRajGuruji के साथ मुझसे सवाल पूछे हैं, उन्हीं सवालों के जवाब इस वीडियो में देने वाला हूं। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी rajguruji. तो चलिए दोस्तों, आपके सवालों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। और आज के हमारे पहले साथी हैं जिनका नाम है यूनिराज। हालांकि देखिए इनका कोई सवाल नहीं है, लेकिन इन्होंने मुझ पे एक आरोप लगाया, मुझसे नाराजगी जाहिर इन्होंने की है। सबसे पहले इन्होंने जो कमेंट किया वो पढ़ के मैं आपको सुना देता हूं। कहता है कि दिन में 100 लोग अपनी समस्या की फरियाद लेकर आते हैं, इतनी तो शिक्षा विभाग के निदेशक को नहीं मिलती है। है किया को चरचर थोड़ो आराम सु बोला कर यार। तो यूनिराज भाई देखिए, मैं आपको बताना चाहूंगा और ऑडियंस को भी मैं बताना चाहूंगा। देखिए साथी इसलिए नाराज हैं कि आज से एक दो दिन पहले मैंने यहाँ पे आरटी की भौतिक जांच को लेकर एक वीडियो बना दिया और जो जांच के लिए गवर्नमेंट टीचर आएंगे उनके लिए वो वीडियो था और उसमें मैंने सारे खुलासे वो कर दिए थे कि आपको क्या-क्या जांच करना है और स्कूलों में क्या-क्या कमी पाई जाती है, क्या अधूरी है, किस तरह से फ्रॉड चल रहा है। अब कहीं ना कहीं इनके सिस्टम में फॉल्ट है। सिस्टम का मतलब ये है कि इनके स्कूल में है इन आरटी एडमिशन को लेके थोड़ी बहुत 420 शायद है और 420 है इसलिए ये भड़क गई कि आप तो निदेशक महोदय से बहुत ज्यादा बड़े हो गए, उनके पास भी इतनी फरियाद नहीं आती। तो भैया देखिए, मैं आपको बताना चाहूंगा, फरियादी उसी के पास जाता है जिसकी फरियाद सुनी जाती है। निदेशक महोदय शायद इन लोगों की फरियाद नहीं सुनते होंगे और शायद मैं इनकी हेल्प वो करता होऊंगा, इसलिए शायद मुझसे ये सवाल है वो पूछते हैं। आपको मैं यहां पे बताना चाहूंगा, आपके जितने सोशल मीडिया पे फ्लोर नहीं ना, उतने तो मेरे पास रोजाना सवाल आ जाते हैं। और आपको मैं ये भी बताना चाहूंगा, देखिए गूगल पर रोजाना मुझे 50,000 से अधिक लोग हैं वो सर्च करते हैं, ढूंढते हैं, मुझे मेरे बारे में जानना चाहते हैं, वो मुझसे कुछ जानकारी लेना चाहते हैं और वो इसलिए ढूंढते हैं ताकि उनकी मदद हो जाए। और भैया आपको मैं बताना चाहूंगा, मेरे साथ ऑडियंस जो जुड़ी हुई है, बच्चे भी जुड़े हुए हैं, अभिभावक भी जुड़े हुए हैं, स्कूल साथी भी जुड़े हुए हैं। तो मेरा तो यहाँ पे देखिए ये कर्तव्य बनता है कि सबको सही जानकारी दूं। जो मेरे पास फरियाद लेकर आता है उसको मैं कभी भी गलत जानकारी नहीं देता हूं। और मैंने आपको बताया कि हमारे देश को आगे बढ़ने में यदि कोई अड़चने आती हैं, कोई रुकावट पैदा करता है, तो भैया उस रुकावट को दूर करने की मैं भरपूर कोशिश करूंगा। हाँ, वो इतना ये बात सही है कि एक अकेला व्यक्ति कोई पहाड़ नहीं फोड़ सकता, लेकिन वो मांझी वाली बात है वो भी आपको ध्यान में रखना है। अगर नहीं पता है तो मूवी देख लेना मांझी वाली, आपको पता लग जाएगा। और मैं आपको यह भी बता रहा हूं, सचेत हो जाओ, मैंने आज से 3 साल पहले भी कहा था और जो मैं कह रहा हूं वो धीरे धीरे परिवर्तन भी हो रहे हैं। और मैं अब भी आपको यहां पे दोबारा कह रहा हूं, इनके हवाले से सभी स्कूल साथियों को कह रहा हूं, देखिए आप पूर्ण ईमानदारी के साथ आरटी वाले बच्चों का एडमिशन देवे। आप अगर किसी प्रकार की कोई 420 नहीं करते हो तो आपको घबराने की कतई आवश्यकता नहीं है।
ये उन लोगों के लिए है जो चार सौ बीसी कर रहे हैं, अभिभावक के साथ धोखाधड़ी कर रहे हैं, विद्यार्थियों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। अगर कोई भी स्कूल साथी विद्यार्थी के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहा है तो भैया मैं चुप नहीं बैठने वाला हूं, और जांच होने वाली है। रुकना, अगर शिक्षा विभाग में एक भी व्यक्ति ईमानदार निकल जाएगा ना तो आपका ये पूरा सिस्टम है वो हिल जाएगा। मेरी बात को याद रखना, मैंने बैकएंड में प्रोसेस है वो शुरू कर रखी है। हालांकि जो छोटे स्कूल वाले हैं जो किसी प्रकार की गलती नहीं करें उनको कतई घबराने की आवश्यकता नहीं। आप मेरे साथ जुड़े रहे, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि भविष्य में आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आएगी। खैर कोई बात नहीं, इस प्रकार के जो अन्य साथी है उनके लिए एक अलग से वीडियो बनाने वाला हूं और सबको करारा जवाब मैं देने वाला हूं, अन्यथा वीडियो काफी लंबी हो, हो जाएगी। खैर कोई बात नहीं, अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं सुनील सुनील चौधरी, और इनका सवाल ये, गुरुजी मैं आपसे गोपाल क्रेडिट कार्ड योजना के बारे में कुछ जानकारी जानना चाहता हूं, क्या आप मुझे इसके बारे में कुछ जानकारी बता सकते हैं? आपकी अति कृपा होगी। और मैं साथी को कहना चाहूंगा, यो यूनिराज वाले, अब आप देख लीजिएगा हमारे जो साथी सवाल पूछ रहे हैं वो देख लिया, मैं निदेशक महोदय हूं या फिर कोई सामान्य व्यक्ति हूं, आप देख लीजिएगा। तो सुनील चौधरी देखिए, मैं आपको कहना चाहूंगा, शायद आपने कई बार मुझसे ये सवाल पूछा और मैं हर बार कोशिश करता हूं कि आज नहीं तो कल तो पक्का गोपाल क्रेडिट योजना पे वीडियो बनाऊंगा। लेकिन यार जब रात को उठता हूं सुबह और उठने से पहले एक नया अपडेट आ जाता है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट होता है। और यहां पे देखिए मैं आपको दिखाना चाहूंगा, मैं कोशिश करूंगा, देखिए अगर आपको यहां पे हाईलाइट हो जाता है तो मैं देखिए पॉइंट है वो लिख लेता हूं। यहाँ पे जितने भी होते हैं, देखिए इतने सारे पॉइंट है मेरी इस डायरी के अंदर, देखिएगा ये देखिए ये मेरी डायरी है। यहाँ पे जो भी मुझसे कोई सवाल करता है या कोई जानना चाहता है तो टॉपिक मैं अटका लेता हूं, जिस पे गुड का मार्क लग गया वो हमारी वीडियो कंप्लीट हो चुकी है, और जिसके नहीं लगी है और भी एक दूसरा, ये तो अभी मैंने हाल ही में नहीं डाली है। और यहां पे देखिए अगर आपको दिख रहा है तो मैं कैमरा हाईलाइट करके नजदीक करके आपको दिखाऊंगा। गोपाल क्रेडिट योजना मेरी अंगुली है, मैं कैमरा मैन से कहूंगा अपना कैमरा वो फोकस कर लीजिएगा, अगर आपको यहां पे दिखाई दे रहा है तो ये देखिएगा आपका पॉइंट नोट है, अगर नहीं है तो इसका स्क्रीनशॉट मैं दिखाने की कोशिश करूंगा अगर आपको कैमरे पे नहीं दिखा है तो। लेकिन यार अपडेट आ जाते हैं, कोशिश करता हूं कि आपको सही समय पे सही जानकारी दूं, फिर अपने घर के भी यार काम हो जाते हैं। किसान का बेटा अभी लावणी दावणी का काम चल रहा था, वो भी काम साथ में कर रहा था। पक्की जानकारी दूंगा और डिटेल से दूंगा। अगर आप मेरे साथ जुड़े हो, मेरे पे विश्वास करते हो ना, तो बस आप एक दो दिन का समय और मुझे दीजिएगा, एक दो चार नए अपडेट हैं उनकी जानकारी मैं पहले वो दे देता हूं। और मैं देखिए जब भी कोई जानकारी देता हूं ना तो समय से पहले देता हूं। हालांकि देखिए शुरुआत मैंने देखी, मुझे पता है कि ये जानकारी इस समय लोगों के पास पहुंचनी चाहिए, वो मुझे पता है, घबराने की आवश्यकता नहीं है। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं प्रवीण प्रजापत, और इनका सवाल यह कि सर जी टाइम मिले तो जवाब जरूर देना, क्योंकि ये प्रॉब्लम बहुत गरीबों की है। एक से चार साल तक के बच्चों को बिना केवाईसी के राशन मिलेगा या नहीं, प्लीज।
तो देखिए प्रवीण भाई, मैं आपको बताना चाहूंगा, देखिए पांच साल तक के बच्चों की केवाईसी नहीं होती है, क्योंकि पांच साल से पहले यहाँ पे बच्चों का फिंगर ही नहीं आता है, तो उनकी केवाईसी कैसे होगी। नो टेंशन, आपको यहाँ पे वो मिलेगा। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं भैरू धोबी। इनका सवाल यह है, जय हिंद जय भारत, यूडाइस में बच्चों के नाम में परिवर्तन करने का ऑप्शन जारी करवाने का कष्ट करे, बहुत से विद्यालय की यह समस्या है। मेरा सवाल को QNA में सर धन्यवाद। तो भैरू भाई देखिए, मैंने आपके सवाल को अपने QNA में शामिल कर लिया। और जो यूनिराज वाले भाई हैं, जो सबसे पहले उनको बताना चाहूंगा, देखिए ये भाई फरियाद लेके हमारे पास आया है क्योंकि इनको लगता है कि कहीं ना कहीं मैं इनकी मदद करूंगा। तो भैरू भाई देखिए, पहली बात तो है कि आपने ये जो चाहा है वो ठीक नहीं है नियमानुसार, क्योंकि अगर इस तरह से स्कूल को ये अथॉरिटी दे देंगे तो न जाने कितनी गलतियां स्कूल वाले करेंगे। तो यूडाइस पे ये होना संभव नहीं और मैं भी इसके पक्ष में नहीं। हाँ, गलती हो जाती है तो इसके लिए है अथोराइज पर्सन होते हैं। पहले ये ब्लॉक लेवल पे काम था, लेकिन शायद अब ब्लॉक लेवल से नाम वगैरह वगैरह हटा दिए, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होता है। तो अगर किसी बच्चे के नाम में, जन्मतिथि में किसी प्रकार की कोई गलती है तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो एमआईसी यूडाइस प्रभारी हैं उनके पास जाइए, प्रूफ के साथ है। अगर नाम में गलती है तो नाम का प्रूफ ले जाए बच्चे का, आपके स्कूल का रिकॉर्ड है, उसका आधार कार्ड, अन्य जो भी दस्तावेज सहायक होते हैं, तो हो जाएगा, नो दिक्कत, किसी प्रकार की आपको परेशानी नहीं आएगी। लेकिन स्कूल पे ये अथॉरिटी देना मैं भी इसके पक्ष में नहीं हूं, शायद आपको बुरा लगा होगा, लेकिन इसके पीछे है ना, अगर ऐसा हो जाए तो बहुत सारी गलतियां होंगी, है ना। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं पदम, और इनका सवाल यह है, <clears throat> गुरुजी सब स्कूल वाले हजार रुपए प्रति वर्ष पोर्टल शुल्क देते हैं, फिर भी पोर्टल में कई तरह की सुविधाओं की कमी है, कक्षा एक दो तीन छह ग्यारह रिजल्ट व मार्कशीट बनाने की सुविधा होनी चाहिए। तो देखिए पदम भाई, मैं आपको कहना चाहूंगा आपकी बात बिल्कुल सही है, ये समस्या है। हालांकि देखिए इस बारे में मैंने कई बार विभाग को अवगत भी करवाया हुआ है, लेटर मैंने अवगत कराया कि पोर्टल पे ये ये सुविधाएं होनी चाहिए। और जहां तक देखिए मुझे बैकएंड में यहाँ पे जानकारी मिली है, कुछ साथी हैं हमारे भी वहां पे, तो उन्होंने कहा कि ये मॉडल है ऑलरेडी इस पोर्टल के ऊपर बना, बनाए जा चुके हैं, लेकिन अभी इनको यहाँ पे एक्टिव नहीं किया। एक्टिव इसलिए नहीं किया क्योंकि सरकार की परमिशन नहीं है, विभाग की परमिशन नहीं है, बगैर परमिशन के तो एनआईसी वाले भी काम नहीं कर सकते, है ना। तो ऐसे में भैया ये तो देखिए विभाग का काम, हम कोशिश कर रहे हैं कि ऐसी सुविधा हो जाए, फिर भी नहीं कर रहे हैं तो देखो यार इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता इसमें। लेकिन मैं तो देखिए एक सूचना का जरिया हूं, विभाग के पास सूचना वो भेज सकता हूं। अगर मेरा कोई अधिकारी है बाएं हाथ का होता ना तो मैं पकड़ के ये बोल देता यार करना यार इसको, लेकिन मानते ही नहीं यार, लोगों को सुविधा देना ही नहीं चाहिए। आरटी का पोर्टल है वो सिर्फ आरटी वाले स्टूडेंट के लिए रखा, बाकी कोई सुविधा नहीं। खैर कोई बात नहीं, कई सहायक सॉफ्टवेयर भी हैं अगर आपको परेशानी आ रही तो, लेकिन फिर भी आपको बताना चाहूंगा मैं लगातार कोशिश में हूं और जहां तक देखिए समय लग जाता है, कई बार मुझे एक चीज को बदलवाने में दो दो तीन तीन साल लग जाते हैं, तीन साल बाद भी परिवर्तन होते हैं, क्योंकि हर साल है जब भी वो चीज आती है तो मैं तुरंत लेटर लिखता हूं, तुरंत उनके साथ बात करता हूं, तो फिर वो बदलना ही पड़ता है उनको। तो मैं लगा हुआ हूं, जब भी मौका और फिर से मिलेगा अटका दूंगा लेटर और उनसे कोशिश करवाऊंगा करवाने की। चलिए खैर कोई बात नहीं, अपन अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं दीपक शर्मा, और इनका सवाल यह कि सर जी नमस्कार। जी नमस्कार, कक्षा पांच और आठवीं की मार्कशीट अभी तक नहीं पहुंचे, कोई अपडेट है तो बताइए। और ये सवाल शायद एक दो साथियों ने और भी पूछा है, तो देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा, हाल ही में एक आदेश आया था उसके अंदर फीस को लेके भी पांच ही बोर्ड वालों की जिनकी डिड्डी जमा नहीं हुई है तो संबंधित जो डाइट प्रभारी है वो डिड्डी जमा करवाई। हालांकि वो पैसे तो ले रहे हैं, शायद खजाना खाली हो गया उनका, है ना। तो यहाँ पे अभी वो मार्कशीट वितरण वाला प्रोग्राम है वो शुरू नहीं हुआ है। और <clears throat> अगर मैं यहाँ मेरे डाइट की बात करूं, यहाँ पे मैंने भी यहाँ पे बात की भी क्या मामला चल रहा है, तो ये बोला कि हो रहा हो रहा है, अब पता उनको भी नहीं है, क्योंकि ये जो मार्कशीट प्रिंटिंग का जो काम होगा ना वो डाइट लेवल पे होगा, तो थोड़े दिन और आप रुक जाए। वैसे तो देखिए विभाग की ये कमी है, अभी दूसरी एग्जाम के फॉर्म भरना शुरू होंगे, पिछली वाले की मार्कशीट ही नहीं आई, लेकिन फिर भी विभाग को अवगत करवाएंगे <clears throat> यहाँ पे कि भी जल्दी से जल्दी मार्कशीटों का वितरण है वो कर दिया जाए। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं तारिक खान, और इनका सवाल यह है, सर राजस्थान एनएमएमएस 2024 की मेरिट लिस्ट कब तक आएगी? तो तारिक खान मैं देखिए आपको बताना चाहूंगा यार, ये 2024 के अंदर जो एग्जाम हुई थी ना उसका रिजल्ट तो कब का ही आ गया, आपने नहीं देखा क्या अपने राजस्थान के लिए? अगर नहीं देखा है तो शाला दर्पण की ऑफिशियल साइट पे विजिट कर लीजिएगा या डायरेक्ट गूगल पे जाके एनएमएमएस स्कॉलरशिप या एग्जाम लिख दीजिएगा, शाला दर्पण का लिंक आ जाएगा, देख लीजिएगा। और एक और खास बात मैं आपको बताऊंगा, 2024 में जिन्होंने एग्जाम थी अब उनकी एनएसपी पोर्टल के ऊपर है स्कॉलरशिप के फॉर्म भी भरे जा रहे हैं, और जिसकी लास्ट डेट है 15 अक्टूबर, ध्यान रखना 15 अक्टूबर है, शायद उसके बाद ये डेट बढ़े या नहीं बढ़े इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो अगर यहाँ पे मेरिट में आपका नाम आ चुका है तो एनएसपी पोर्टल के माध्यम से है इस स्कॉलरशिप के लिए फॉर्म भरे जाएंगे। हालांकि देखिए शुरुआत में कई स्टूडेंट ने मुझे अपनी आईडी भी शेयर की थी कि सर फॉर्म भर की प्रोसेस है वो बताओ, तो शुरुआत में पोर्टल पे कई तकनीकियां कमी चल रही थी, इस वजह से मैंने छोड़ दिया है। रोजाना मेरा एक एक दो दो घंटा खराब हो जाता है, लेकिन फिर भी वीडियो का ट्यूटोरियल नहीं बन रहा था, तो मैंने उसको बीच में ही छोड़ दिया। खैर कोई बात नहीं, कोशिश करेंगे, अभी तो लास्ट डेट आएगी, अब क्या कोशिश करेंगे। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं इल्विश यादव, और इनका सवाल यह पीएम किसान में फोन नंबर कैसे चेंज करें, पहले वाली सिम कार्ड गुम हो गई है। तो भैया गुम हो गई है ना तो दूसरी कटा लो, डुप्लीकेट कटा लो, तने कौन कह रहा है ये मेरे समझ में को नहीं आ रही एक बात यार।
कि ये जो फोन नंबर कहाँ बदलें, हर महीने नई सिम। अरे एक व्यक्ति की एक पहचान होती है भाई। देखियो मैं आपको बताना चाहूंगा, मुझे सोशल मीडिया पे rajguruji के नाम से जाना जाता है और आज से तकरीबन 10-12 महीने पहले हमारा फेसबुक है वो हैक हो गया। और फेसबुक तो क्या, सारे ही सोशल मीडिया हैक हो गए थे। और तो मैंने यहाँ पे अगले 24 घंटे 48 घंटे में रिकवर कर लिए, लेकिन फेसबुक वालों ने मना कर दिया, बोले नहीं ये तो आपकी आईडी नहीं है। और भैया फिर मैं दो तिगड़म बाज लगाया, ओहो बस पूछो मत, पतो नहीं मैं कट्ठे कट्ठे गया। हालांकि कोई व्यक्तिगत तो कोई ऑफिस में कौन गयो, पर पूरा बट्ठो बट्ठो मैं वो जगह पहुंच गो जहां पर आम आदमी को पता ही नहीं कि यहां पर भी कुछ होता है क्या। तो हालांकि मुझे भी नहीं पता था, मुझे भी साथियों ने जानकारी दी, क्योंकि जब समस्या आती है तब समाधान उसका भी निकलता है। तो मैं उसके पीछे क्यों पड़ा था, क्योंकि यहां पे एक मेरी आईडी थी, मेरी टैग थी, ठीक है ना, मेरा नाम rajguruji, तो यहाँ पे rajguruji raj से मेरा यहाँ पे देखिएगा हर जगह है मेरा टैग चल रही है, मेरी आईडी चल रही है, है ना। तो भैया उसके चक्कर में मैंने इतना टाइम खराब किया और लगभग दो ढाई महीने बाद हमारा फेसबुक है वो रिटर्न होया। तो मैंने क्यों की इतनी कोशिश, क्योंकि वो हमारी एक यूनिक आईडी थी। अगर यूनिक के लिए आप परेशान नहीं हो रहे हो, हर महीने आप अपने मोबाइल नंबर बदल रहे हो, तो आपकी तो कोई तसल्ली नहीं है यार, आप अपने आप को भी बदल दोगे, है ना। बदलना चाहिए समय के अनुसार, लेकिन व्यक्ति का जमीर नहीं बदलना चाहिए। मैंने बताया या तो डुप्लीकेट जो सिम है वो निकलवा लो, फिर भी आपने सोचा नहीं यार वो तो टेम्पोररी नंबर थे, नंबर ही आप चेंज करवाना चाहते हो, तो संबंधित अपना जो तहसील लेवल का यहाँ पे पीएम किसान का कार्यालय है वहां पे आप व्यक्तिगत जाइएगा, आपके मोबाइल नंबर बदल जाएंगे, क्योंकि ऑनलाइन पोर्टल पे मोबाइल नंबर बदलने की कोई भी सुविधा है संबंधित विभाग के द्वारा नहीं दी गई, ब्लॉक लेवल से आपको करवाना पड़ेगा। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं आप समीर कुमार, और इनका सवाल ये, सर अब की बार भौतिक सत्यापन में फीस वाले रजिस्टर में 2025-26 की कार्रवाई कमी है क्या, करनी है क्या, जबकि पोर्टल पे बंद है अभी। तो समीर कुमार देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा, टाइम फ्रेम के अनुसार आपको उतनी कार्रवाई तो करनी पड़ेगी, ठीक है ना। बाकी जैसे अभी जो टाइम फ्रेम बचा हुआ है, जैसे फीस पोर्टल पे आपको चढ़ानी है, तो देखिए कार्रवाई तो आप पहले कर सकते हैं, क्योंकि जैसे एस जो एस एल सी का गठन है, गठन के बाद उसकी बैठक होगी और बैठक के बाद फीस निर्धारित होगी। तो एक डेट है भी यहाँ अपनी 15 से लेकर 25 तक यहाँ पे वो चलने वाली है, तो उस डेट के दौरान आपको करनी है। बाकी पीछे की जो कार्रवाई वो तो आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी, बाकी पूरी कंप्लीट हो या नहीं हो तो अभी जो जांच दल आएगा वो 25-26 की इतनी खास कोई जांच नहीं करेंगे, क्योंकि उनको 24-25 का ज्यादा उन जांच की आवश्यकता है, ठीक है ना। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं, और सवाल तो लगभग यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। आशा रखता हूं आपके सवालों को जवाब आपको मिल गए। अगर सवालों के जवाब आपको मिले हैं, आप हमारे जवाब से संतुष्ट हैं, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और फिर से एक अपना प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। अगर साथी लोग चाहते हैं कि आने वाली क्यू एन ए वीडियो के अंदर मैं आपके सवाल को शामिल करूं, तो जब भी आप अपना कमेंट या सवाल लिखो तो हैशटैग BoloRajGuruji के साथ है आप अपना सवाल है वो लिख लिया करो। इसी तरह से क्यू एन ए वीडियो में आपके सवाल को भी शामिल कर लिया जाएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।